Hello and welcome friends, आपका अपना और प्यारा यूट्यूब चैनल राज क्लास के एक और नए और बेहतर वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम कुछ स्पेशल बात करने वाले हैं आपके लिए। होता है क्या है कि जो हमारे शरीर है इसके सभी जो अंग है ना, हाथ को, पांव को, तोंद को, पेट को, इस सबको संस्कृत में क्या कहा जाता है उसी के बारे में हम इस वीडियो में मेरे भाई बात करने वाले हैं। यानी शरीरों के नाम किसमें बात करेंगे तो संस्कृत में। यानी बहुत ऐसे स्टूडेंट जो होते हैं, विद्यार्थी जो होते हैं, उनको संस्कृत से का कुछ भी नॉलेज नहीं रहता है, क्योंकि भारत की जो प्रथम भाषा जो होती है पहले संस्कृत थी, अब इसको द्वितीय भाषा के रूप में कन्वर्ट कर दिया गया है। लेकिन संस्कृत की जानकारी हर एक भारतवासी को होना बहुत जरूरी है। उतना ज्यादा तो नहीं, लेकिन इतना जानकारी जरूर हो जो अपने शरीर के सभी अंगों का नाम संस्कृत में उनको मालूम हो। कुछ ऐसी ऐसी बातें हैं जो संस्कृत में उनको मालूम हो तो आप भारतीय कहलाने पर बहुत गर्व करेंगे। आपको इस वीडियो में जो है ना संस्कृत की, संस्कृत में हम यानी अपने शरीर के हर एक जो अंग होते हैं सभी के नाम हम आपको बताने वाले हैं और साथ ही साथ आपको याद ही हो जाएगा, क्योंकि सबसे आसान जो भाषा होती है वह संस्कृत होती है। देवों की भाषा जो होती है वह संस्कृत होती है मेरे भाई। तो हमारे साथ आप बने रहेंगे मेरे भाई, आप किसी भी क्लास से हो कोई मतलब नहीं है, जो बुजुर्ग देख रहे हैं उनके लिए भी यह बहुत ही महत्वपूर्ण यह वीडियो है मेरे भाई। हमारे साथ बने रहिएगा, आपको मैं पूरा समझा दूंगा, पूरा आपको एक ही बार में याद हो जाएगा। कहा कि कितना आसान संस्कृत है, इतना भी आसान क्या संस्कृत होता है, मैंने तो कभी जाना ही नहीं। मेरे भाई आप सब्र करें, बहुत आसान होता है संस्कृत, मैं आपको पूरा संस्कृत भी सिखा दूंगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं। इस तरफ आपको मैं हिंदी में सभी अंगों का नाम लिखे हैं और उसके बाद उसका संस्कृत में हम आपको बताते चलेंगे। जैसे होता है आंख, आंख को संस्कृत में क्या कहते हैं? नेत्रम या नयनम कहते हैं आंखों को। कितना आसान है, आंख नयन, यानी इसको नेत्रम नयनम, आंख नेत्रम नयनम, आंख का क्या हो जाएगा तो नेत्रम और नयनम हो जाएगा। फिर आता है कान, कर्णः, कान का क्या हो जाएगा कर्णः। फिर सिर का सिरः, मुंह का मुखम। थोड़ा सा ही डिफरेंट, कोई डिफरेंट नहीं मेरे भाई, आप देखते चलेंगे, बहुत ही आसान है। इसका होता है नाक का नासिका, भौं, जो भौं होता है ना, भौं का क्या होता है भ्रू, भौं का भ्रू। ओठ, ओठ का ओष्ठ या अधरह, ओष्ठ ये ओठ है, ओठ को ओष्ठ या अधरह बोला जाता है। इसके बाद बाह होता है, इसको क्या बोला जाता है संस्कृत में तो भुजा बोला जाता है। कभी कभी हम लोग इसका उपयोग ही कर लेते हैं, भुजा, आपकी भुजा, आर्मिस भुजा या बाजू या बाह, हम लोग इसका प्रयोग करते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद आता है माथा। यह जो माथा होता है ना, माथा को संस्कृत में क्या बोला जाता है? माथा को तो क्या बोला जाता है? ललाटम या मस्तिष्कम। मस्तिष्कम याद हो या ललाटम याद हो, आप समझ जाइएगा, बहुत आसान भाषा में आपको समझा रहा हूं।
फिर जो होता है पलक, यह जो पलक होता है उसको पक्षनम कहा जाता है, पक्षनम, पक्षमन। गाल का ये जो गाल है इसको क्या बोला जाता है? कपोलह। गाल को संस्कृत में क्या बोला जाता है? कपोलह। इसका जो जीभ को संस्कृत में जिह्वा, संस्कृत में इसको जिह्वा बोला जाता है। पुतली, पुतली को क्या बोला जाता है? जो आंख के भीतर जो पुतली होता है जिसको आइरिस बोला जाता है, एक तरह से पुतली, उसको पुतलिका या कनिका बोला जाता है, कनि कनिका। इसका तालुआ, तालु जो होता है ना तलुआ, उसको संस्कृत में तालु बोला जाता है। दांत का दंतः बोला जाता है। और जो गाल होता है ना, गा, सॉरी गला, गला जो होता है उसको कंठः बोला जाता है संस्कृत में। और गर्दन का क्या होता है? ग्रीवा, ग्रीवा मीन्स गर्दन होता है। आपको पूरा अंग का नाम आपको मैं पूरा सिखा दूंगा मेरे भाई, कोई जरूरी नहीं है दूसरे वीडियो को देखने के लिए सर्च करने का। आप मेरा यह वीडियो देखते हैं ना तो आपको संस्कृत बहुत आसान लगने लगेगा। इसी तरह से मैं आपके लिए कुछ वीडियो संस्कृत का आप लेते चलेंगे, जो आपके यानी अंग का नाम हो गया, वस्त्र का नाम हो गया, इस सब का नाम हम बताते चलेंगे, क्योंकि संस्कृत की भाषा होना हमारे लिए बहुत जरूरी है, ठीक है।